हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel IT electrician में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मौलिक विद्युत एवं वैद्युतिक पदार्थ के कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यदि चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, विद्युत आवेश की मात्रा क्यू ज्ञात करने का सूत्र क्या है? तो आवेश बराबर क्या होता है दोस्तों? आवेश बराबर होता है धारा गुणे समय। आवेश को, आवेश की SI मात्रक क्या होती है? आवेश की SI मात्रक होती है कूलाम। और धारा किसकी SI मात्रक है? ये एम्पियर। एम्पियर जो है ये धारा की SI मात्रक होती है और समय का सेकंड होता है, लेकिन यहाँ दिया नहीं। दूसरा है, जब विद्युत धारा पृथ्वी की ओर प्रवाहित होती है तो वस्तु का विभव होता है। दोस्तों, जब विद्युत धारा वस्तु से पृथ्वी की ओर प्रवाहित होती है तो धनात्मक होती है, लेकिन जब वस्तु की ओर प्रवाहित होती है, जब पृथ्वी से वस्तु की ओर प्रवाहित होती है तो ये ऋणात्मक हो जाता है, लेकिन जब वस्तु से पृथ्वी की ओर प्रवाहित होती है तो यह धनात्मक हो जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, धारा के तीन प्रमुख प्रभाव होते हैं। तो ऊष्मीय प्रभाव, चुंबकीय प्रभाव और रासायनिक प्रभाव होते हैं। चौथा है, एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है। दोस्तों, एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश की मात्रा होती है एक दशमलव छह गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम। अगर इसी में बात की जाए तो एक कूलाम बराबर कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? तो आइए देखते हैं। एक एक कूलाम बराबर होता क्या है? एक इलेक्ट्रॉन बराबर होता है 1.6 point six into ten के पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। तो एक कूलाम बराबर कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? तो one by one point six into ten के पावर माइनस उन्नीस इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? तो इसका इसमें से भाग देंगे तो निकलेगा six point two eight, six point two eight into ten के power eighteen, six point two eight into ten के पावर एटीन इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। एक कूलाम बराबर six point two eight into ten के पावर एटीन इलेक्ट्रॉन। हमारा अगला क्वेश्चन है, एक जूल प्रति सेकेंड होता है। इसका आंसर हो जाएगा एक वोल्ट। फिर है, अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में ऊष्मा की इकाई को व्यक्त किया जाता है। ऊष्मा की इकाई को अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में कैलोरी से व्यक्त किया जाता है।
ऐसा कौन सा पदार्थ है जिसका तापमान बढ़ाने पर उसका प्रतिरोध घटेगा? दोस्तों, यहाँ एक ये अचालक है, कार्बन एक अचालक होता है, लेकिन जो अचालक और अर्धचालक दोनों में टेम्परेचर को बढ़ाने से, टेम्परेचर को बढ़ाने से प्रतिरोध में कमी होती है। लेकिन जो कंडक्टर होता है, कंडक्टर जो होता है उनमें टेम्परेचर को बढ़ाने से प्रतिरोध बढ़ती है। ये होता है कंडक्टर में। दोस्तों, ये किसमें होता है? कंडक्टर में होता है। लेकिन सेमीकंडक्टर और इंसुलेटर, इंसुलेटर में तापमान को बढ़ाने से प्रतिरोध घटती है। हमारा अगला क्वेश्चन है, विद्युत धारा प्रवाह की गति होती है। इसका आंसर हो जाएगा तीन गुणे दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड। चार संयोजी इलेक्ट्रॉनों से कम, चार संयोजी इलेक्ट्रॉनों से कम परमाणु क्या होते हैं? तो दोस्तों यहाँ होगा चालक। लेकिन, लेकिन अगर चार संयोजी इलेक्ट्रॉन हैं, अगर चार संयोजी इलेक्ट्रॉन है, चार संयोजी इलेक्ट्रॉन है तो ये सेमीकंडक्टर कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? सेमीकंडक्टर। अगर आठ संयोजी इलेक्ट्रॉन है, कितने? आठ, आठ संयोजी इलेक्ट्रॉन है तो ये इंसुलेटर होंगे। इंसुलेटर मतलब अचालक और ये अर्धचालक कहलाएंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, तापमान बढ़ने से तांबे का प्रतिरोध होता है। तांबा एक चालक होता है जिसमें प्रतिरोध होता है। प्रतिरोध अगर तापमान बढ़ेगा तो प्रतिरोध भी बढ़ेगा, तो आंसर हो जाएगा बढ़ेगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, नाइक्रोम का गलनांक होता है। इसका आंसर हो जाएगा 1400 डिग्री सेल्सियस। दोस्तों जो नाइक्रोम है वो निकिल, नाइक्रोम जो है निकिल और क्रोमियम से मिलकर बना होता है, जिसमें, जिसमें 80% निकिल तो 20% क्रोमियम होता है। इसका गलनांक क्रोमियम का गलनांक 1400 डिग्री सेल्सियस होता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, कांस्टेंट किसकी मिश्र धातु है? कांस्टेंट कॉपर और निकिल की मिश्र धातु होती है। दोस्तों कांस्टेंट वायर का इस्तेमाल रियो स्टेट में किया जाता है। किसमें किया जाता है? रियो स्टेट में। कांस्टेंट वायर का प्रयोग रियो स्टेट में किया जाता है। रियो स्टेट जो होता है एक वेरिएबल रेजिस्टेंस होता है, जिसका प्रतिरोध जिससे, जिससे इससे क्या करते हैं, इस प्रतिरोध से क्या करते हैं, प्रतिरोध को हम घटा और बढ़ा सकते हैं।
हमारा अगला क्वेश्चन है, तांबे का गलनांक कितना होता है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा एक हज़ार छियासी डिग्री सेल्सियस। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि चांदी का कितना होगा, चांदी, चांदी मतलब एजी से इसको दर्शाते हैं, चांदी का, तो आपको बताना है 960 डिग्री सेल्सियस। अगर सोना का पूछ दिया जाए तो आपको बताना है एक हजार तिरसठ डिग्री सेल्सियस। अगर एल्यूमिनियम का पूछ दिया जाए तो आपको बताना है छह सौ संतावन डिग्री सेल्सियस। अगर आपसे टंगस्टन का पूछ दिया जाए, टंगस्टन का, तो टंगस्टन का गलनांक होता है चौंतीस सौ डिग्री सेल्सियस। हमारा अगला क्वेश्चन है, तांबे की परमाणु संख्या होती है। तांबे की परमाणु संख्या या बोले तो परमाणु क्रमांक उनतीस होती है। अभ्रक की परावैद्युतिक शक्ति होती है। अभ्रक की 20 से 60 किलो वोल्ट प्रति एमएम होती है। दोस्तों अगर आपसे पूछ दिया जाए कि सबसे कम डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ किसकी होती है, तो डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ सबसे कम होती है लकड़ी की, लकड़ी की होती है, सूखी लकड़ी की होती है। कितनी होती है? 0.4 से 0.6। और आपसे पूछ दिया जाए कि सबसे अधिक किसकी होती है, तो आपको बताना है वल्केनाइज्ड रबर, वल्केनाइज्ड रबर की बताना है, जिसका होता है 30 से 50 किलो वोल्ट प्रति एमएम। दोस्तों जो डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होती है वो एक अचालक की सहन सीमा बताती है और इसको हम किलो वोल्ट प्रति एमएम में व्यक्त करते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, तांबे की विशिष्ट प्रतिरोध होती है। इसका आंसर होगा one point six eight into ten के power minus eight, minus eight ohm metre होती है। क्या हो जाएगा? तांबे का विशिष्ट प्रतिरोध one point six eight into ten के पावर माइनस एट ओम मीटर होगी। फिर अगला क्वेश्चन है, 90 डिग्री सेल्सियस किस वर्ग का सुरक्षित तापमान होती है? तो ये वायु वर्ग के अंतर्गत आ जाता है। फिर आता है अगला क्वेश्चन, सबसे अधिक सुरक्षित तापमान सीमा किसकी होती है? सबसे अधिक सुरक्षित तापमान सीमा, तो ये हो जाएगा सी, जिसमें तीन तरह से होते हैं, 200 डिग्री सेल्सियस में और 220 डिग्री सेल्सियस में और एक आ जाता है 250 डिग्री सेल्सियस में। हमारा अगला क्वेश्चन है, एम्पायर टेप आमतौर पर बना होता है वार्निश कैम्ब्रिक की। दोस्तों आपको बताना है वार्निश को क्या बोलते हैं, आपको ये इसका सैलेक भी बोलते हैं, ये आपको पिछली पहली पिछली वीडियो में मिल जाएगी।
हमारा आखिरी क्वेश्चन है, नाइक्रोम की तापीय चालकता होती है। दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ग्यारह दशमलव तीन watt metre inverse degree inverse degree Celsius inverse. तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।